आपके माध्यम्सीज दोसो पचासवे सत्र के निमित मैं हाँ मौझूद सभी सांसदों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ लेकिन इस दोसो पचास सत्रों के दर्मियान यह जो यात्रा चली है अब तक जिन जिन ये योगदान दिया है बेश सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं मैं उनका भी आधर पुर्व को स्मरण करता हूँ सभाबति जी आप जब बहुत आर्टिकुलेट वे में दो अलग-अलग घटनाओं को जोड़ करके अभी पस्तूत कर रहे हैं मुझे जुरूर लगता है कि देश में जो लोग लेखन के शौकीन है वे जुरूर इस पर अब गौर करेंगे लिखेंगे कि ये 250 सत्र ये अपने आप में समय व्यतित हुआ ऐसा नहीं एक विचार यात्रा भी रही है जैसा आपने कहा कि कभी एक बिल ऐसा आया था तो जाते जाते उसी के बिलकुल अलग साथ नया भी इस प्रकार चे आया समय बदलता गया परिस्तितियां बदलती गई और इस सदन ने बदली हुई परिस्तितियों को आत्मसात करते हुए अपने को ढालने का प्रयास किया मैं समझता हुए बहुत बड़ी चीज है और इसके लिए सदन के सभी सदस जिन्होंने तक तक काम की बदाई के पाक है वरना किसी को लग सकता है वे 20 साल पहले मैंने तो यह स्टेंड लिया तब मैं कैसे स्टेंड के से बदल सकता हुए लेकिन आपने जिस प्रकार से अर्टिकुलेट करके इस बात को पस्तूत किया वे हमारी विचार यात्रा का प्रतिविम है भारत की विकास यात्रा का प्रत लिए सदन अपने आप में गवरव अनुखोव करता है मेरे लिए सभाग्य का विशह है कि आज इस महत्वपुन अवसर का साक्षी बनने का और इसमें सरीख होने का मुझे अवसर मिला है यह साब कह सकते हैं कि कभी चर्चा चल रही थी समिधान निर्माताओं के बीच में किस तरदन एक हो या दो हो लेकिन आनुभाव कहता है कि समिधान निर्माताओं ने जो व्यवस्था दी वो कितनी उपयूक्त रही है और कितना बढ़िया कॉंटिमिशन किया है अगर नीचला सदन जमीन से जुड़ा हुआ है तो उपला सदन दूर तक देख सकता है और इस प्रकार से भारत की विकास यात्रा में नीचले सदन से जमीन से जुड़ी हुई ततकालिन चीज़ों का अगर पतिवीम व्यक्त होता है तो यहां बैठे हुए महनुभावों से क्योंकि उपर है उपर वाला ज़रा दूर का देख सकता है तो दूर के दरस्ट्री का भी अनुभाव इन दोनों का कॉमिनेशन इन हमारे दोनों सदनों से हम को देखने को बेलता है इस सदन ने कई इतियासिक फल देखे इतियास बनाया भी है और बनते हुए इतियास को देखा भी है और जरूरत पढ़ने पर उस इतियास को मोड़ने में भी इस सदन ने बहुत बड़ी सफलता पाई है उसी प्रकार से इस देश के गणमान में दिगच माहरूप पुरुषों ने इस सदन का नित्रत्व किया है इस सदन में सहभागीता की है और इसके कारण हमारे देश की इस विकास यात्रा को और आजाते के बाद के बहुत सी चीज़े गढ़नी थी अब तो पचास साट साल के सब्सक्राइब बहुत सी चीजें शेप ले लिया है तिकि वह स्वरायत काल में कि फिर अफ अन्नोन से हमें गुजरना पड़ता था उस समय जिस मैचुरिटी के साथ सबने नेत्रुत्व किया है दिया है यह अपने आप में बहुत बड़ी बात है अधैनिस हभापती जी य एक तो उसका स्थाइट्व पर्मेन कहें या इटनल कहें और दूसरा है विवीदता डावर्सिटी स्थाइट्व इसलिए है इसलिए है कि लोकसभा तो भंग होती है इसका जन्म हुआ अब तक कभी उसको नभंग हुई है नभंग होना है यानि एटनल है लोग आएंगे जाएंगे लेकिन यह व्यवस्ता इटनल रहती है यह अपनी उसकी एक विशेशता है और दूसरा है विवित्य क्योंकि यहां राज्यों का प्रतनीजीत्व प्रत्फिकता है एक प्रकार से भारत के फैडरल स्ट्रक्चर की आत्मा यहां पर हर पल हमें प्रेर रहे हैं उसकी सबसे बड़ी ताकत इस सदन में नजर आती हैं और वो समय समय पर यह रिफ्लेक्ट भी होती रहती है उसी प्रकार से उन विवित्यों के साथ हम जब आगे बढ़ते हैं तब इस सदन का एक और लाप भी है कि हर किसी के लिए चुनावी अख़ड़ा पार करना बहुत सरल नहीं होता है लेकिन देश हित्में उनकी उप्योगीता कम नहीं होती है उनका अनुभव उनका सामर्थ उतना ही मुल्यमान होता है तो यह एक ऐसी जगा है कि जहां इस प्रकार के सामर्थवान महानुभाव बिंडबिलक छेत्रों के अनुभवी लोग उनका लाप देश के राजनितिक जीवन को देश के निति निधारव के अंदर उनका बहुत बड़ा लाप मिलता है और समय सब्सक्राइब मिला है वय्यानिक हो खेल जगत के लोग हो कला जगत के लोग हो कलम के धनी हो ऐसे अनेक महानुभाव का लाप जिनके लिए चुनावी अखाड़े से निकल करके आना बहुत मुश्किल होता है लेकिन इस व्यवस्ता के कारण हमारी बौधिक संप्रदा का भी एक रीचनेस हमें इसे प्राप्त हुई है और इन धाइच सो सत्रों में और मैं मानता हुई का सबसे बड़ा उधारन बाबा साब आमबेड कर स्वायम है क्योंकि किसने किसी कारण समको लोगसभा में पहुंचने नहीं दिया गया लेकिन यही तो राजसाबा थी जहां बाबा साब आमबेड कर के कारण देश को बहुत लाब मिला और इसलिए इसलिए हम इस बात का गर्व करते हैं कि यह सदन है जहां से देश को बाबा साब आमबेड कर जैसे अनेक महापूर्शों का हमें बहुत ही लाब मिला ये भी देखा गया है कि एक लंबा कालखंड ऐसा था कि जहां दीपकिस जैसा कुछ खास नहीं था बिरोध भाव भी बहुत कम था ऐसा एक बहुत बड़ा कालखंड और उस समय जो शासन वेवास सामेर जो लोग बैठे तो उनको वह सोभागे रहा कि उनको इसका बहुत बड सामभागे भी मिला जो आज नहीं आजा डगर डगर पर शंगस रहते हैं डगर डगर पर विरोध भाव व्यक्तर है ताहें तेकि उस समय जोकि विरोध पक्ष नके बराबर था इस सदन में ऐसे बहुत ही अनुभव और विद्वान लोग बैठे थे कि उन्होंने शासन वे बैठे हुए लोगों को सही दिशा में जाने के लिए प्रेरीद करने के कठोर काम इसे सदन में हुई है यह यह कितनी बड़ी सेवा हुई है इसका हम गर्व कर सकते हैं और यह हम सब के लिए मरणिग है अधरी सभापती जी हमारे प्रथम उप्राश्पती जी दक्टर पपली राधाकर्शन जी ने इस सदन के सबन में जो बात कही थी मैं उसको आपके सामने प्रस्तूत करना चाहूंगा डक्टर राधाकर्शन जी ने कहा था इसी चैर पर बैठ करके उन्हों ने कहा था और वो आज भी उतना ही उपयूकत है और आप प्रणव मुखर जी आधरने प्रणव मुखर जी के बात को उलेक करते हो या आप स्वयम अपना दर्द व्यक्ते करते हो यह सारी बाते उसमे है और उसमें राधाकर्शन जी ने कहा था हमारे विचार हमारा व्यहवार और हमारी सोच ही दो सदनों वाली हमारी समसदिय प्राणाली के अउचित्य को साबित करेगी समिधान का हिस्सा बनी इस द्वी सदनिय व्यवस्ता की परिक्षा हमारे कामों से होगी हम पहली बार अपनी समसदिय प्रणाली में दो सदनों की शुरुवात कर रहे हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम अपनी सोच, सामर्थ और समझ से देश को इस व्यवस्ता का अवचित्य साबित करें दाई सो सत्र की यास्क्रा के बाद अनुभव का इतना सम्पूर्ठ होने के बाद बर्तबान की और आने वाली पीडियों की दाई तो और बढ़ जाता है कि दाउक्तर रादाकर्शन जी ने जो अपैक्षा की थी, कहीं हम उससे नीचे तो नहीं जा रहे है क्या हम उन अपैक्षाओं को पूरा कर रहे हैं या बदलते हुए यूग में हम उन अपैक्षाओं को भी और अच्छा वेल्यू इडिसेश कर रहे हैं ये सोचने का समय है और मुझे विश्वास है कि इस सदन की वर्तमान पीडी भी और आने वाली पीडी भी डाक्टर राधा कृषिन जी की नाप्रेक्षाओं को पूर्ण करने के लिए निरंतर प्रयास करती रहेगी और उसे आने वाले दिनों में देश को अगर जैसा अभी आधाने सभाब पते जी ने कहा अगर हम पिसले 277 की विवेचना करें तो कई महत्वपून अइतिहासिक बीर यहां पास हुए हैं जो एक प्रकारते देश के कानून बने देश के जीवन को चलाने का आधार बने है और मैं भी पिसले अगर पांच साल का हिसा आपके दाब देखों तो मेरे लिए बड़े शोभागी की बात है कि अनेक महत्वपूर्ण घटनाओं का साक्षी बनने का अवसर मुझे भी मिला है विद्वत्ता पूर्ण हर एक किसी के विचार सुनने का मुझे शोभागी मिला है और कई बातों को नई सिरे से देखने का अवसर इसी सदन से मिला है और इसके लिए मैं खुद लाभान भी धुआ हूँ और मैं सब का अभारी भी हूँ और ये अगर हम चीजों को सीखे समझे तो बहुत कुछ मिलता है और वो मैंने यहाँ अनुभव किया है तो मेरे लिए आप सब के बीच कभी कभी आकर कर सुनन के मोका मिलता है वो अपने आप में एक सवभाग्य है अगर हम पिहले पास साल के पर देखे यही सदन है जिसने तीन तलाक का कानून होगा की नहीं होगा हरे को लगता तो यहीं पर अटक जाएगा लेकिन इसी सदन की मैचुरिटी है कि उसने एक बहुत बड़ा महतोपोन विम्मन एंपावर्मेंट का काम इसी सदन में किया है हमारे देश में आरक्षन के विलोक्यर के हर पल संगर्ष के बीज बोए गए है उसमसे तनाव पैदा करने के भरक्सुत प्रयास भी किये गए लेकिन यह गर्व की बात है कि इसी सदन ने सामान ने वरके गरीब परिव का दस प्रतिश्वत आरक्षन का मिलने किया लेकिन देश में कहीं तनाव नहीं हुआ विरोज भाव पैदा नहीं हुआ सहमति का भाव बना यह भी इसी सदन के कारण संभव हुआ है यह सी प्रकार से हम जानते हैं जी एस्टी लंबे अर्षेते जो युको भी शासन में जि सुधर नी चाहिए नहीं सुधर नी चाहिए यह सारी डिबेट चलती रही लेकिन वन नेशन वन टैक्ट सिस्टिम के और इसी सदन ने सर्वसंवति बना करके देश को दिशा देने का काम किया है और उसी के कारण एक नए विश्वास के साथ विश्व में हम अपनी बात खंडिता इसी सदन में नाइंटिन शिक्सिपोर में जो वादे किये गए थे कि एक साल के भीतर भीतर इस काम को कर दिया जाएगा जो नहीं हो पाया था वो धारा 370 और इसी सदन और देश को दिशा देने का काम इस सदन ने पहने किया बाद में लोग सबने किया और नेता के लिए इतने महतों को नेड़े के अंदर इतनी जो भूमिक आदा की है वो अपने आप में और ये भी एक विसेश्ता है इस सदन इस बात के लिए जिस बात को वियात करेगा कि समयधान के अंदर धारा 370 आई उसको इंट्रडूश करने वाले मिस्टर एन गोपाला स पामी है वो इस सदन के पहले नेता थे फर्स्ट लेटर थे वो तो उन्होंने इसको रखा था और इसी सदन ने उसको निकालने का काम भी बड़े गवरों के साथ करके वो एक घटना अब इत्याहस बन चुकी है डिकिन यही पर हुआ है हमारा समधान निर्माताओं ने हम लोगों को जो दाईत्व दिया है हमारी प्रात्मिकता है कल्यान कारी राज्यों लेकिन उसके साथ एक जिम्मेबारी है राज्यों का कल्यान यानि भारत है सच हम कल्यान कारी राज्यों के रूपे काम करें लेकिन हम लोगों का दाईत्व है राज्यों का भी कल्यान और यह दोनों मिल करके राज्य और केंदर मिल करके ही देश को आगे बढ़ा सकते हैं और उस काम को करने में इस सदन्ने क्योंकि ये राज्य का रिप्रेजेंटेशन पुरी ताकत के साथ करते हैं बहुत बड़ी भूमी का निभाई है और हमारी समयधानी समस्ताओं को ताकत देने का भी हमने क्याम किया है हमारा संगिय धाचा हमारा देश के विकास के लिए सबसे एहम शर्थ है और राज्य और केंदर सरकारे मिल करके काम करें तभी प्रगति संबभ होती है राजसभा इस बात को सुनिशित करती है कि देश में केंदर और राज्य सरकारे प्रतिद्वन्दी नहीं है लेकिन हम प्रतिभागी बन करके सहवागी बन करके देश को आगे ले जाने का काम करते है यहां जीन विचारों का आदान पुदान होता है उसका जो अर्क है जो यहां के प्रतिद्विए अपने रज्य में ले जाकिते हैं अपने राज्य की सरकारों को उसके साथ जूड़ने के लिए प्रेरीज करने का काम जाने अन जाने भी सतर गुरुपें में करने की आवश्यक्ता होती है देश का विकास और राज्यो का विकास यह तो अलग चीज़े नहीं है राज्य के विकास के बिना देश का विकास संभव नहीं है और देश के विकास का नक्सा, राज्यो के विकास के विप्रीथ होगा, तो भी राज्य विकास नहीं कर पाएंगे, और इस बातों को ये सदन सबसे जादा प्रतिवंबित करता है, जीवन ताके थाथ प्रतिवंदित करता है, बहुती नीतिया केंदर सरकाय बनाती है, उस नी राज्यों की रोज महराजी दिक्कत हैं, उन बातों को सरकार की नीती निधारन में बहुती सटिक तरीके से कोई ला सकता है, तो ये सदन ला सकता है, इस सदन के सदस ला सकता है, और उसका लाप फैडरल स्रक्चर को भी मिलता है, भारत सरकार और राज्य सरकार मिलकर के देश कोट आगे सब काम एक साथ होने वाले नहीं है कि कुछ काम पांच साल होंगे तो कुछ काम अगले पांच साल होंगे लेकिन दिशां तय होती है और वो काम यहां से हो रहा है यह अपने आप में अधानिया सभावती जी दो हजार तीन में जब इस सदन के 200 साल हुए थे तब भी एक समारम होगा था और तब भी सरकार एंडिय की थी और अटल विहरी वाजपाई जी प्रधान मंत्री थे तो इस दोसों में सत्र के समय जो अधनिया अटल जी का जो भाशन था बड़ा इंट्रेस्टिंग था उनकी बात करने का अपना एक लहजा था उन्होंने कहा था कि हमारे सवसद्दिय लोकतंत्र की शक्ति बढ़ाने के लिए कि सेकंड चेंबर मोजूद है और ऑर और उन्होंने ये भी चेतावनी दी थी कि इस second house को कोई secondary house बनाने की गल्ति न करें ये चेकानिक अटल जी ने दीती है इस second house को कभी भी secondary house बनाने की गल्ति न करें अटल जी के उन बात को जब मैं पढ़ रहा था तो मुझे भी लगा कि कुछ कुछ को आज के समयन्द में कुछ नए तरीके से अगर प्रस्तुत करना है तो मैं कहूंगा कि राजसभा सेकंड हाउस है सेकंडरी हाउस कभी भी नहीं है और भारत के विकास के लिए इसे सपोर्टीव हाउस बने रहना चाहिए कि जब हमारी समसद्य प्रणाली के 50 साल हुए तब अटल जी का एक भाशन हुआ था समसद्य प्रणाली के 50 साल और उस भाशन में बड़े कभी भाव से उन्होंने एक बात बताई थी उन्होंने कहा था एक नदी का प्रवाह तभी तक अच्छा रहता है जब तक कि उसके किनारे मजबूत होते हैं और उन्होंने कहा था कि भारत के समस्द ये जो प्रवाह है वो हमारा जो लोगतांत्रित प्रक्रिया है एक किनारा लोगसभा है दूसरा किनारा राजसभा है ये दो मजबूत रहेगे तबी जाकर के लोगतांत्रिक प्रमपराओं का प्रवाह बहुत ही सर्टिक तरीके से आगे भड़ेगा ये बात अधरनिय अटल जी ने उस समय कही थी ये एक बात निश्चीद है कि भारत फैडर स्ट्रक्चर है विविताओं से भरा हुआ है तब ये भी अनिवारिय शर्ट है कि हमें राष्ट्रिय द्रश्रिकोन से ओजन नहीं होना है राष्ट्रिय द्रश्रिकोन को हमने हमेशा ही केंदरवर्ति रखना ही होगा लेकिन हमें राष्ट्रिय द्रश्रिकोन के साथ राज छेत्रिय जो हीत है इसका संतुलन भी बहुत सटिक तरीके से बनाना पड़ेगा तभी जा करके हम उस भाव को उस संतुलन के द्वारा आगे बढ़ा पाएंगे और ये काम सबसे अच्छे ढंग से कहीं हो सकता है तो इस सदर्ण में हो सकता है यहां के माननीय सद्दस्यों के द्वारा हो सकता है और मुझे विश्वास है कि वो काम करने में हम निरंतर प्रयास्रत ह रात सर्भा एक प्रकार से चेक एंड बैलेंस का विचार उसके मुल्च सिध्धानतों के लिए बहुत ही महतोपूर है लेकिन चेकिंग और क्लोगिंग इसके बीच अंतर बनाए रखना बहुत आवशक होता है बैलेंस और ब्लॉकिंग इसके बीच भी हमें बैलेंस बनाए रखना बहुत आवशक होता है एक प्रकार से हमारे अनेक महानुवाव ये बात बार बार कहते हैं कि परी सदन चर्चा के लिए होना चाहिए, समवाद के लिए होना चाहिए, विचार विमस्ट के लिए होना चाहिए, तीके से तीके स्वर में विवाद हो, कोई उससे नुक्सान होने वाला नहीं है, लेकिन अवस्क है कि रुकावटों के बिजाएंड हम समभात का रास्ता चुने हैं मैं आज हो सकता हैं मैं जिनका उल्लेक कर रहा हूं इसके सिवाई भी लोग होंगे लेकिन मैं दो दलों का आज मैं उल्लेक करना चाहूंगा एक NCP और दूसरा BJD और किसे का नाम छुट जाए तो मुझे ख्षमा करना लेकिन मैं दो का उल्लेक करा हूं इन दो दलों की विशेशता देखिए उन्होंने खुद ने डिसिप्लिन ताही किया है कि हम वैल में नहीं जाएंगे और मैं देख रहा हूं एक बार भी उन्हों के एक भी सद्देशनी नियम को तोड़ा नहीं है हम सभी राजनितिक दलों को सीखना होगा including my party हम सब को सीखना होगा कि ये नियम का पानन करने के बावजूद भी है ना एनसीपी की राजनितिक विकास यात्रा को कोई रुकावट आई है ना बीजेडी की राजनितिक विकास यात्रा को रुकावट आई है मतलब वैल में न जाकर के भी लोगों के दिल जीत सकते हैं लोगों का विश्वास जीत सकते हैं ये और इसलिए मैं समझता हूँ क्यों न हम उनसे कुछ सिखें हमारे सामने मौजूद है और मैं चाहूंगा कि हम भी वहां बैठेते हैं था हमने भी काम किया है और इसलिए और इसलिए मैं मैं सारे सदन के लिए कह रहा हूं कि हम NCP BJD दोनों ने जिए बहुत उत्तम तरीके से इन चीज़ को डिसिप्लिन फ कर रहे हैं तो यह से उत्तम जो घटना है उसका जिक्र होना चाहिए और लोकों के धन में लानी चाहिए मुझे विश्वाथ है कि सदन की गरिवा के दिशा में जो भी आवशक है उसको करने में सभी सदस अपने भूमिक आदा करते रहते हैं आपकी वेदना व्यथा प्रग कि आपको कम से कम कस्ट हो आपकी भावनाओं का आदर हो और आप जैसा चाहते हैं वैसा यह सदन चलाने में हम आपके एक साथी बन करके सारे डिसिप्लिन को फॉलो करते हूँ करने का प्रयास करें इस संकल्प के साथ मैं फिर एक बार इस महत्पून पड़ाव पर सब को ब मुझे तभी कस्ट होता है जभी देश को नस्ट होता है इतना ही अदर्वाइस कोई ड़्टर मनमों सिंग जी अभी पुर्श सरज है इस अपरेड़ शभ का लटनतर है जरू सब्सक्रावनैज सरफ और 10 महत्पून झाल झाल